अब की बार दिवाली पर आप मैदा की namkin बना रहे हो तो ये वाला तरीका देख लेना, सिर्फ तीन चीज़ चाहिए और इतने इतने सारे आप बना सकते हो। और फ्रेंड्स जैसे पतासी नहीं बनाते हैं वैसे एक एक पीस इसका फूल जाएगा, इतनी करारी उतनी ही टेस्टी बनती है। तो ट्राई करके देखना ये रेसिपी अगर आपको अच्छी लगे और एकदम हलवाई से भी बेस्ट लगे तो ज़रूर से मुझे कमेंट करके बताना और बनाना ज़रूर। यहाँ पर सबसे पहले मैंने एक बाउल भरकर मैदा लिया है और आधा चम्मच नमक और दो चम्मच यहाँ पर मैंने कुकिंग ऑयल डाला है। तो आप सनफ्लावर ऑयल या फिर रिफाइंड कोई भी ऑयल इसमें ऐड कर सकते हो, ना कि इसमें सरसों का ऑयल, ना ही इसमें घी ऐड करना आपको, और ज़्यादा भी नहीं ऐड करना है। और देखिए इस तरीके से अच्छे से मिक्स होने के बाद में मैंने थोड़ा-थोड़ा पानी डाला है इसके अंदर और एक डो लगाकर रेडी कर लिया है। ना ही ज़्यादा सख्त डो था और ना ही ज़्यादा मतलब ढीला था, एकदम इस तरीके का था बस। अब इस पर थोड़ा सा मैंने ऑयल लगाया है और अच्छे से इसे ढक कर रख देते हैं पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट पर। पंद्रह मिनट के बाद में मैं आपको दिखा देती हूँ कि देखिए कितना सॉफ्ट हो गया। देखिए आप खुद देखिए बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो गया है। तो इसे थोड़ा सा चकले पर डालकर अच्छे से हल्का सा मसल लेते हैं ताकि और भी ज़्यादा ये थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। फिर जितनी रोटियाँ बनाते हैं ना उसकी लोइयाँ कितनी कितनी तोड़ते हैं अपन, उतना उतना ही इसका आटा निकालना हमें, तोड़ना है मतलब। फिर इस बाउल में रखकर एकदम इस तरीके से बनाकर रख लेते हैं सारी की सारी, ताकि हमें परेशानी ना हो। फिर वापस से इस बाउल में डालकर थोड़ा सा ऑयल डालकर इसे ढककर रख देते हैं ताकि ये सूखे नहीं। और बस एक एक लोई निकालो और इसे बेलना है। तो रोटी बेलनी है उतनी नहीं, जितना पतला आपसे बेला जाए उतना पतला इसे बेल लीजिए। तो फ्रेंड्स ये ज़्यादा चिपकता नहीं है, ना ही आप सोचो चकले के चिपक जाएगा, बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से इसे बेलिए, एकदम अच्छे से बेल जाएगा ये। और एकदम पतला बेलिए, देखिए इतना पतला, देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ, ये देखिए बस। अब आप शेप में अपने हिसाब से कैसे भी कट कर सकते हो, आपको जो शेप अच्छी लगे वो कट कर सकते हो। मैंने एकदम नॉर्मल तरीके से इसे कट किया है, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है, बहुत ही फटाफट बनती है। और फ्रेंड्स कोई टाइम नहीं लगता और घर के हर एक मेंबर को ये, अ, namkin बहुत अच्छी लगती है। देखिए कितनी पतली बेली है मैंने, ये देखिए है ना। तो बस यहाँ पर मैंने तेल को पहले ही गर्म होने रख दिया था और सारे बना कर रख लिए हैं। और तेल यहाँ पर मैंने एकदम हाई फ्लेम पे गर्म किया है, ये देखिए। और फटाफट बस डालिए और निकालिए, इतना ही टाइम लगता है इसके अंदर, बिल्कुल सेकंडों का। देखिए बस डाला और इतनी जल्दी फूल जाते एक एक पीस इसमें, जैसे पानी पतासी बनाते हैं ना अपन, तो पतासी कैसे फूलती है वैसे इसे हाई फ्लेम पे ही बनाना है। हाई फ्लेम पे आप इसे फ्राई करोगे तो फटाफट हर एक पीस फूलेगा, बाई चांस ही नहीं फूलेगा, नहीं तो एक एक पीस इसका अच्छे से फूलेगा, आप देख सकते हो। देखिए कितने अच्छे से है ना, ये देखिए। तो बस डालना है, दो तीन बार हिलाना है और फटाफट निकालना है। देखिए फ्रेंड्स बहुत जल्दी बनकर रेडी हो जाती है।
और इतनी टेस्टी लगती है, बच्चों से लेके बड़ों तक सबको ही ये namkin बहुत पसंद आती है। तो ट्राई करके देखना। तो अब इसके लिए मैं मसाला बना लेती हूँ। जैसे थोड़ा सा मैंने आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच मिक्स मसाला और एक चम्मच यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर लिया है और अच्छे से मिक्स कर लिया। अगर आप ये मसाला डालते हो तो, नहीं तो आप यहाँ पर चाट मसाला भी ऐड कर सकते हो। मैंने दो चुटकी ही डाला है इसके अंदर और अच्छे से मिक्स कर लिया है। और मैं आपको दिखा देती हूँ पहले, देखिए कितने अच्छे से एक एक पीस इसका कितने अच्छे से फूला। देखिए कोई बाई चांस से नहीं फूला है, नहीं तो हर एक पीस अच्छे से फूल गया, जैसे पतासी फूलती है वैसे ही। फिर एक बाउल में वापस से इस बाउल में डाल लेते हैं और ये मसाला जितना आप मतलब खाओ उतना ही डाल सकते हो, ज़्यादा मसाला इसमें अच्छा नहीं लगेगा क्योंकि नमक इसमें पहले ही अपन ने डाल रखा है। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और देखिए फ्रेंड झटपट बन जाता है और इतना टेस्टी बनता है और घर में सबको ही पसंद आता है। तो आपकी बार दिवाली पर ज़रूर बनाइए, स्टोर करके रखिए, महीनों खाइए, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है और मतलब बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है और महीनों खाओगे जब जब ये बचेगा। तो ट्राई करना, अच्छी लगे तो शेयर।